नमस्कार। जैसा कि मैंने कल आपको बताया था, आज भी मैं एक बड़े अपराध की घटना लेकर आपके समक्ष उपस्थित हुआ हूँ। ये भी उसी वक्त की है जब अपराध और अपराधी अपने चरम पर थे, पुलिस के पास संसाधन नहीं थे, मोबाइल फ़ोन नहीं था, इंटरनेट नहीं थे और सब कुछ मुंहजबानी गवाहों के बयान के आधार पर और जो ट्रेडिशनल पुलिसिंग के और टूल्स हुआ करते थे, हथियार हुआ करते थे, उनके आधार पर विवेचना हुआ करती थी। जैसा कि मैंने कल बताया था कि आज मैं आपको गोरखपुर में एक चुनावी सभा के दौरान तीन बार के पूर्व विधायक ओम प्रकाश पासवान की हत्या की बात बताऊंगा। ये वो दौर था जहां पर बड़े-बड़े राजनीतिक, बड़ी-बड़ी राजनीतिक हत्याएं हुई थीं। उसी में एक राजनीतिक हत्या ओम प्रकाश पासवान की भी थी। जिन दो और घटनाओं का मैंने जिक्र किया था, उनमें से एक का भी संबंध लखनऊ गोरखपुर से था, वीरेंद्र शाही जी की हत्या। उसके अलावा ब्रह्मदत्त द्विवेदी उस समय के बहुत ही तगड़े पॉलिटिशियन और उनकी भी हत्या इसी पीरियड में हुई थी। <clears throat> आज जो घटना है वो 25 मार्च उन्नीस सौ छियानवे की है। गोरखपुर में एक बाजार है, बांसगांव बाजार। अगले कुछ दिनों में इलेक्शंस होने वाले थे, उसकी एक चुनावी सभा हो रही थी। मनीराम विधानसभा क्षेत्र है गोरखपुर का, वहाँ से तीन बार के विधायक, जबकि वो जनरल सीट है, श्री ओम प्रकाश पासवान ये दलित नेता थे, जनरल सीट से भी दो बार वो निर्दलीय विधायक हुआ करते थे। तीसरी बार वो समाजवादी पार्टी के टिकट पर चुनकर विधायक हुए थे। आप इससे उनकी पॉपुलैरिटी का अंदाज़ा लगा सकते हैं। युवा नेता थे और उनका बड़ा वहाँ पर, बल्कि वो रॉबिन हुड जैसी उनकी छवि उस समय गोरखपुर में बनी हुई थी। स्थान था बांसगांव बाजार। शाम का समय था छः बज के अट्ठारह मिनट। ट्रॉली पर जो खींचने वाली ट्रॉली होती है हाथ से धक्का देकर, उसके चक्कों को जाम करके उसके ऊपर तखत रख के मंच बनाया गया था। करीब तीन हजार की भीड़ वहां पर मौजूद थी जिस समय वो चुनावी सभा में अपना भाषण दे रहे थे। वो बड़हलगंज से सभा करके बांसगांव आए थे। ट्रॉली पर ऊपर तखत रख के उसमें मंच वाले बैठे थे। उसके बाद नीचे उतरने के लिए, ट्रॉली चूंकि काफ़ी ऊंची होती है, उतरने के लिए भी चौकियां लगाई गई थीं चारों तरफ। उस पर भी कुछ लोग खड़े थे, कुछ बैठे हुए थे। अपना भाषण खत्म करके जैसे ही उन्होंने अपना दाहिना पैर चौकी के ऊपर रखा, वैसे ही एक जोरदार आवाज हुई। एक बम उनके ऊपर आकर गिरा जिसमें उनका सिर, सिर का आधा भाग उड़ गया। वो वहीं पर गिर पड़े। उसके बाद तो ताबड़तोड़ इतने बम बरसाए गए उस सभा में कि मौके पर ही पाँच व्यक्तियों की मृत्यु हो गई। तीन हजार लोग जो चुनावी सभा में उनके आए थे ओम प्रकाश पासवान जी के, वो वहाँ से भाग खड़े हुए। करीब तीस लोगों के अंग प्रत्यंग कटे, टूटे, फटे या उनमें चोट आई। ये अब तक का, उस समय तक अब तक का सबसे भीषण नरसंहार था चुनाव के समय में, पॉलिटिकल किलिंग थी। पहले घायलों को वहाँ से कौड़ीराम ले जाया गया, फिर वहाँ से बांसगांव के अस्पतालों में ले जाया गया। लेकिन वहाँ पर इलाज की समुचित सुविधा इतने लोगों की न होने के कारण इनको वहाँ से जिला अस्पताल के आपात कक्ष में लाया गया। ओम प्रकाश पासवान के सबसे नज़दीकी व्यक्ति, जिनको सब लोग वहाँ जानते थे कि इनका सबसे करीबी है, इनामुल्ला, वो और जो वादी मुकदमा थे उनका भतीजा, वो भी उसमें मारा गया। और एक नए नए बिहार में चयनित हुए मुंसिफ मजिस्ट्रेट थे, उनका भी देहांत उसी बमबाजी में हो गया था। <clears throat> जाते समय बे बेखौफ बदमाश इनामुल्ला, ओम प्रकाश पासवान, उनके गनर और उनके समर्थकों की आ, सारे बंदूक, इनके पिस्टल थी ओम प्रकाश पासवान की, इनके जो सहयोगी इनामुल्ला थे उनकी पिस्टल थी, और आ, बाकी लोगों के बंदूक और राइफलें थीं, वो सब भी उठाकर ले गए। इतनी दहशत हो गई उस समय इस इलेक्शन में कि बहुत से लोगों ने उस बार के इलेक्शन जो लड़ना चाहते थे, इलेक्शन लड़ने का जिनका मन था, उन्होंने भी अपना विचार बदल लिया था और इलेक्शन लड़ने से मना कर दिया था। <clears throat> शक्तिशाली इतना था वो बम कि लोगों के चीथड़े उड़ गए थे। उस चौकी के नीचे जो जिस पे पैर रख के नीचे उतरना था, यानी फर्स्ट स्टेप जो था, उसके नीचे एक बकरी और एक कुत्ता भी बैठा हुआ था। बम इतना शक्तिशाली था कि उनके चीथड़े निकलकर वो चौकी के नीचे की तरफ जो हिस्सा होता उसमें चिपक गए थे। घायलों के तमाम कपड़े ऊपर उड़कर बिजली के तारों में लटके हुए थे। हजारों जूते चप्पल मौके पर छूटे हुए थे।
थाना वहाँ से सिर्फ 400 मीटर की दूरी पर था, लेकिन पुलिस दो घंटे बाद आई। पुलिस जब आई, बिल्कुल अंधेरा था चारों तरफ। पहले दियासलाई जला जला के पहचानने की कोशिश की गई कि इसमें ओम प्रकाश पासवान कौन है। जब उन तक पहुंचे तो इनामुल्ला कराह रहे थे, चिल्ला रहे थे और फिर सारे घायलों को एक एक करके पहले मैंने बताया कौड़ी राम, फिर बांसगांव, फिर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, उसके बाद उसमें भी जो बहुत सीरियस थे उनको मेडिकल कॉलेज ले जाया गया। कुल तीस लोगों की इसमें तीस लोग इसमें घायल हुए। आप बम का अंदाज़ा, बगल में तहसील भवन था, तहसील भवन के सारे शीशे टूट गए, तहसील भवन भी हिल गया। कितनी दहशत हुई होगी जिस समय ये बमबाजी चुनावी सभा में हुई हो। कुछ लोग भगदड़ में भी घायल हो गए और ये करीब 40 मिनट तक कोई भी व्यक्ति वहां पर नहीं आया, न समर्थक आए न पुलिस आई। जो जहां था वहीं पड़ा तड़पता रहा। मैंने बताया कि थानाध्यक्ष बांसगांव घटना के दो घंटे बाद मौके पर पहुंचे। घटना के बाद जो प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि दो मोटरसाइकिलें थीं, यामाहा मोटरसाइकिलें थीं, उन पर बैठ के चार या छः आदमी घटनास्थल से भाग रहे थे और उनका अंदाज़ा था कि शायद यही वो अपराधी होंगे जिन्होंने ये जघन्य हत्या की है। <clears throat> मुकदमा लिखवाया, उनमें से रामेश्वर सिंह जो बहुत नज़दीक थे ओम प्रकाश पासवान के, रामेश्वर सिंह के चाचा राम सेवक सिंह ने अज्ञात व्यक्तियों के खिलाफ मुकदमा लिखवा दिया। <clears throat> यह आरोपित था कि ओम प्रकाश पासवान ने बहुत बार अपने जीवन भय के खतरे के बारे में पुलिस को बताया था, प्रशासन को बताया था। यहाँ तक कि उन्होंने उनके पहले, इसके पहले ही चार पाँच महीने पहले बीच शहर में <clears throat> जब वो नेहरू युवा केंद्र से निकल रहे थे और उनके साथ वीरेंद्र शाही भी थे, उनके एम्बेसडर गाड़ी पर भी ताबड़तोड़ बमों से हमले हुए थे, लेकिन वीरेंद्र शाही स्वयं गाड़ी चला रहे थे और किसी तरह से वहाँ से बच के निकल गए। न तो वीरेंद्र शाही को कोई चोट लगी थी, न ही ओम प्रकाश पासवान को लगी थी। इस घटना से विचलित हुए थे शाही भी और ओम प्रकाश पासवान भी। उनके समर्थकों का वहाँ आरोप था कि जब पुलिस ने कोई मदद नहीं की तो ओम प्रकाश पासवान ने अपनी तरफ से ये घोषणा की कि मेरे ऊपर हमला करने वालों की गुप्त सूचना जो भी देगा उसे हम पचास हज़ार रुपये का इनाम देंगे। <clears throat> ऐसी घोषणा उन्होंने अपने सारे लोकल अखबारों में छपवाई भी थी। <clears throat> ओम प्रकाश पासवान और वो जो मुंसिफ मजिस्ट्रेट थे नए नए चयनित हुए थे बिहार में, उनकी मौके पर ही डेथ हो गई थी और मेडिकल कॉलेज में पहुँचते पहुँचते ये मरने वालों की संख्या सात हो गई। मृतकों की संख्या और अधिक भी हो सकती है। पुलिस ने कोशिश की। अब ओम प्रकाश पासवान का समर्थन आप समझ रहे हैं कितना लोकप्रिय व्यक्ति रहा होगा। सारी भीड़ वहाँ शहर में इकट्ठा होने लगी। मेडिकल कॉलेज क्षेत्र में उनका आवास था, हजारों आदमी वहाँ इकट्ठा हो गए। वहाँ से मॉर्चरी पहुँच गए। पुलिस ने यह कोशिश की कि रात में ही पोस्टमार्टम करा दें, नहीं तो सवेरे तक कानून व्यवस्था की स्थिति बिगड़ सकती है। <clears throat> समर्थकों ने मना कर दिया कि नहीं, रात में सब यहाँ घपला होगा, डॉक्टर सब इधर उधर कर देंगे, आप दिन के उजाले में इसका पोस्टमार्टम कराइए। चूँकि डेड बॉडीज़ ज़्यादा थीं, इसलिए पोस्टमार्टम सुबह छः बजे से पैनल द्वारा किया जाने लगा और सबसे पहले ओम प्रकाश पासवान की बॉडी का पोस्टमार्टम करके उनके पिता को हस्तगत करा दी गई ये डेड बॉडी। <clears throat> उसके बाद इनामुल्ला का पोस्टमार्टम हुआ। मृतकों में एक अधिवक्ता थे वलीउल्ला, जो वहाँ के फेमस अधिवक्ता थे, बांस गांव के सुंदर पासी थे। कामेश्वर सिंह जिनके चाचा ने एफआईआर लिखाई थी और बहुत नज़दीक थे, उनकी भी मृत्यु हो गई थी। अली हुसैन उर्फ मोटू दर्जी बांस गांव के ही, इनकी भी मृत्यु हो गई। और अमी चंद यादव जो कौड़ी राम के गांधी आश्रम में कर्मचारी थे, उनकी भी मौके पर ही मृत्यु हो गई थी। <clears throat> अगले दिन वहाँ उस गांव में, उस कस्बे में, बांस गांव बहुत बड़ा कस्बा है गोरखपुर का, मौत का सन्नाटा था वहाँ। वहाँ पर पुलिस जो जूते थे, चप्पल थे, कपड़े थे, कुछ अंग भी वहाँ बाद में मिले, उन सबको अलग अलग कपड़ों में रख के सील कर रही थी। 315 बोर के खोखे और कुछ रिपिट यानी बम के भीतर जो कील जैसा होता है, इसको रिपिट कहते हैं, वो भरा हुआ था। और सभी जितने घायल या जो मृतक थे उनके शरीर से ये रिपीट के टुकड़े पोस्टमार्टम के समय में या इलाज के समय में निकाले गए थे। <clears throat> प्रत्यक्षदर्शी ये बताते हैं कि मंच पर चढ़ने से पहले ओम प्रकाश पासवान ने अपनी पिस्टल निकालकर इनामुल्ला को दे दी थी। उसके बाद वो जब बोल के निकलने लगे और जैसे ही आ, उनके ऊपर पहला बम हुआ, इनामुल्ला ने सोचा शायद आ, कोई विस्फोट हुआ है और इनको चोट लग गई है। वो जैसे ही उसकी तरफ उनको पकड़ने के लिए, ओम प्रकाश पासवान को पकड़ने के लिए दौड़े, वैसे ही तो बमों की बरसात हो गई। <clears throat> मौके पर इस कदर कोहराम मच गया कि घायलों को उठाने वाला कोई नहीं था।
सबसे पहले मैंने बताया दियासलाई जलाकर उनको पहचाना गया ओम प्रकाश पासवान को, फिर कामेश्वर सिंह को पहचाना गया, फिर इनामुल्ला को पहचाना गया और विस्फोट इतना ज़बरदस्त था कि 25 मीटर ऊपर तक फ्लेम्स यानी जो आग की लपटें हैं वो दिखाई दे रही थीं। वो आ, मैंने आपको बताया कि मंच पर जो दरी, चद्दर, गद्दा ये सब लगाया जाता है, ये सब जल कर खाक हो गया था। <clears throat> आ, उसके चौकियों के जो ट्रॉली के ऊपर रख के मंच बनाया गया था उसके चीथड़े उड़ गए थे। उसके बाद पुलिस ने अपने ज्ञान की बातें शुरू की कि साहब ये चौकी के नीचे पहले से ही बम लगाया गया था, क्योंकि जो बकरी और कुत्ते के शव हैं वो तखत पे चिपके हुए थे, ऊपर से फेंके जाने पर यह ऐसा कभी हो नहीं सकता था। फिर धीरे धीरे प्रत्यक्षदर्शियों ने ये बताया कि इनमें से दो लोग महिलाओं की साड़ियाँ इत्यादि पहनकर छत पर महिलाओं के साथ बैठे हुए थे। जैसे ही उन्होंने अपना एक पैर नीचे के लिए बढ़ाया, ऊपर से ही ताबड़तोड़ बम बरसा शुरू कर दी गई। इसके अलावा अगल बगल जो उनके साथ के हमलावर छिपे हुए थे मंच के अगल बगल, उन्होंने गोलियाँ चलानी शुरू कर दी। <clears throat> कुछ लोगों ने हमलावरों को आते हुए पहचानने की बात भी की कि साहब ये यामाहा मोटरसाइकिल से बांसगांव कुसमौल बांसगांव रोड से भीतर आए थे और उसके बाद वो गांव के समीप ही कतवार का पोखरा नामक स्थान से वापस लौट गए थे। हमलावर इसी मार्ग से चले गए थे उसकी तरफ, कछार की तरफ, ऐसा प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया। <clears throat> अब अगले ही दिन, हाँ ये मैं बताना भूल गया कि 25 तारीख को ये घटना हुई, चूँकि समाजवादी पार्टी के वो कैंडिडेट थे लोकसभा के और चुनाव प्रचार कर रहे थे, पार्टी के पूर्व एमएलए भी थे। अगले दिन ही यानी 26 मार्च को लखनऊ में बड़े प्रदर्शन का ऐलान भी हो गया। बाकी सब जगह भी समाजवादी पार्टी ने विरोध और धरना प्रदर्शन इत्यादि ऑर्गेनाइज करने शुरू कर दिए। इस तरह की घटना चुनाव सभा में मंच पर किसी राजनीतिक व्यक्ति की हत्या का केवल एक ही पैरेलल, एक ही एग्जाम्पल और मौजूद है, वो भी बिहार का है, जहां पर चुनावी सभा के समय मंच के ऊपर पूर्व रेल मंत्री ललित नारायण मिश्र की इसी तरह बमों से हत्या कर दी गई थी।
क्योंकि जनसभा में, जैसे इस जनसभा में तीन हज़ार आदमी थे, किसी की दुश्मनी है तो वो दुश्मनी तो अपनी आ, आ, किसी से निकाल सकता है, लेकिन इतने इनोसेंट लोगों को चोट लग जाना या उनकी मौत हो जाना, ये ये ऐसा पहले कभी हुआ नहीं था। ललित नारायण मिश्र जी की हत्या के अलावा दूसरा कोई उदाहरण चुनावी सभा में इस तरह से ताबड़तोड़ बम मारकर हत्या करने का दूसरा कोई उदाहरण उपलब्ध नहीं है इतिहास के पन्नों में। <clears throat> देखिए, ये वही दौर था जब किसी ने कोई रिकॉर्डिंग नहीं की होगी, कोई सीसीटीवी फुटेज नहीं होगी या इस तरह के कोई गजट नहीं थे, और धीरे धीरे जब विवेचना हौले हौले आगे बढ़ी तो उसमें छह व्यक्ति प्रकाश में आ गए। <clears throat> इन छह व्यक्तियों में श्री पड्डाढ़ी, ब्रह्माशंकर यादव, राकेश यादव और बाकी और तीन लोग इसमें थे। पांच लोग इसमें से उनका या तो आपसी रंजिश में मारे गए या पुलिस ने एनकाउंटर किया। श्री पड्डाढ़ी एयरपोर्ट पर काफ़ी कैश के साथ पकड़ा गया अमौसी एयरपोर्ट पर। उसके बाद पुलिस उसको लेके वहाँ से थाने तक आ रही थी। एसटीएफ की हमारी टीम गई थी उसको लाने के लिए। यहाँ बहुत ज़्यादा श्री पड्डाढ़ी के बारे में जानकारी थी नहीं, गोरखपुर से जानकारी की गई तो पता लगा कि ये यहाँ का फरार है, यानी छियानवे की उस घटना के बाद से वो कभी पकड़ा नहीं गया था। इंस्पेक्टर अविनाश मिश्रा की टीम थी। जेल रोड के पास आते आते उसने अचानक, जो उसकी आदत है, एक डेयरिंग हरकत कर दी। इंस्पेक्टर जिन्होंने बिना डोरी के अपनी रिवाल्वर खोंस रखी थी, उसको निकालने का प्रयास करके और भागने की कोशिश की। पुलिस ने वहीं एनकाउंटर में जेल रोड पर ही दिन में श्री पड्डाढ़ी को मौत के घाट उतार दिया था। ब्रह्माशंकर यादव भी एसटीएफ से मुठभेड़ में मारे गए, बाकी दो लोग और मुठभेड़ में या आपसी रंजिश में मारे गए। <clears throat> छठवां आरोपी राकेश यादव, इस पर भी 40 से अधिक मुकदमे थे और ये बताया जा रहा था उस समय कि इसी ने बम फेंकने की शुरुआत की थी उस सभा में। मुकदमा चलना शुरू हुआ। ट्रायल पर प्रोसिक्यूशन ने, यानी सरकारी तरफ से, यानी पुलिस की तरफ से तेरह गवाह प्रस्तुत किए। तेरह में से तेरह के तेरह ही आ, मुकर गए किसी भी घटना से। तेरह के तेरह होस्टाइल हो गए और फाइनली ये हुआ कि 2018 में राकेश यादव अदालत से सभी आरोपों से बरी हो गया। ऐसी बीभत्स घटना, ऐसी भीषण घटना, ऐसी सरे बाजार घटना, ऐसी सरे राह घटना, बमों से चीथड़े चीथड़े उड़ा देना, लोगों के टुकड़े और कपड़े ऊपर बिजली के तारों में लटके हुए मिले, उसमें अदालत में किसी भी व्यक्ति पर जुर्म का निर्धारण नहीं हुआ, किसी को भी कोई सज़ा नहीं हुई। <clears throat> अब आज की घटना। उन्नीस सौ छियानवे के उस समय में इलेक्शन अपने शबाब पे था, इलेक्शनरिंग अपने शबाब पे थी। ऐसे में ये ऐसी घटना हुई कि इससे दहशत का माहौल फैल गया। सबको ये विचार करना पड़ा कि इलेक्शन शांतिपूर्ण हो हो भी पाएगा कि नहीं हो पाएगा। इतनी गंभीर ये घटना थी। मैंने बताया कि अगले दिन 26 को ही पच्चीस की घटना 26 को ही बड़े प्रदर्शन का ऐलान हो गया। मैं सीओ महानगर था, हमारे एसपी सिटी साहब, एडीएम सिटी साहब, एसएसपी सूर्य कुमार साहब, ये सारे लोग सवेरे से ही पूरा बंदोबस्त करके हजरतगंज चौराहे की नाकेबंदी कर दी गई थी। जीपीओ पार्क में इकट्ठा होने की बात जो पॉलिटिकल पार्टी थी उसने की थी कि वहाँ हम लोग इकट्ठा होंगे और रास्ते को जाम करेंगे। चारों तरफ बैरिकेडिंग लगाई गई, कोशिश की गई कि वहाँ जो सामान्य यातायात है वो चलता रहे, उसमें किसी तरह की बाधा न पहुँचे। प्रदर्शनकारियों की हमेशा ये इच्छा होती है या कोशिश होती है कि किसी तरह से यातायात बाधित हो जाए, सड़क रोक दी जाए ताकि आने जाने वालों को तकलीफ़ हो, पुलिस परेशान हो, अखबारों में बड़ी बड़ी फ़ोटो छपे। खैर तीन बजे तक मैं, हमारे साथ वहाँ सीओ हजरतगंज, सीओ कैसरबाग और सीओ अलीगंज, सीओ गोमती नगर, सारे सर्किल ऑफिसर्स, सारे एडिशनल एसपीज, एसपी सिटी, एडीएम, ये सभी लोग वहाँ मौके पर जूझते रहे और बड़ी मुश्किल से शाम को तीन बजे तक इस आंदोलन को, इस प्रदर्शन को समाप्त कराया जा सका। <clears throat> मैंने बताया कि तेरह गवाह, इंडिपेंडेंट गवाह इस घटना के तैयार किए गए। इनको ट्रायल पर कोर्ट के सामने प्रस्तुत किया गया, लेकिन तेरह में से कोई भी गवाह गवाही देने की स्थिति में नहीं था और मौक वहाँ अदालत में जाके तेरह के तेरह गवाह मुकर गए।
उसका मेन रीज़न ये था कि उस समय कोई वीडियो रिकॉर्डिंग किसी भी तरह की विवेचना में शामिल नहीं हुई, थी ही नहीं तो विवेचना में कैसे शामिल होती। कोई ऑडियो रिकॉर्डिंग विवेचना में शामिल नहीं हो पाई। किसी की लोकेशन का विवेचना में कोई जिक्र नहीं है। जो गवाहों के बयान या प्रत्यक्षदर्शियों के बयान में आ सकता था उतना ही विवेचना में डाला गया। ये वो दौर था। अब आप ये सोचिए कि इतनी जघन्य हत्या के बाद, इतनी भीषण बमबारी के बाद वो इत्मीनान से सबके कमर को टटोल के पिस्टल, रिवॉल्वर, राइफल और बंदूकें ले गए। दो चार मिनट तो ये ढूँढने में और इसको निकालने में लगा होगा। आज का दौर होता तो तीन हज़ार की उस सभा में कम से कम दो हज़ार लोग वीडियो बना रहे होते अपने मोबाइल से। एक एक पल की, एक एक क्षण की, एक एक सेकंड की सारी हरकत रिकॉर्ड हो रही होती। कौन किधर से आया, किधर से शुरू हुआ, किधर से बंद हुआ, किधर से भागे, किधर से गए, कोई न कोई, और कोई न कोई का मतलब कम से कम 200-300 लोग इस बात को रिकॉर्ड कर रहे होते। अगर मोबाइल जैसे आज की तारीख में इस तरह की घटना हो, घटना होगी तो जो लोग नामजद हुए हैं उनकी या जो लोग प्रकाश में आए हैं उनकी लोकेशन भी निकाली जाती कि हम सही आदमी को पकड़ रहे हैं या गलत आदमी को पकड़ रहे हैं। सब कुछ किया जाता, लेकिन उस ज़माने में कुछ नहीं था। देखिए, घटना तो ये कभी भी हो सकती है, लेकिन कम से कम आज के दौर में अगर ये घटना होगी तो घटना के बाद अभियुक्तों को सज़ा दिलाने में हमको, पुलिस को और प्रोसिक्यूशन को, सबको पूरा पूरे एविडेंस मिलेंगे और ऐसा करने वालों को सज़ा भी ज़रूर मिलेगी। लेकिन ऐसा उस समय इस घटना में नहीं हुआ। कितनी डेयरिंग बात है कि इस तरह की हत्या में एक भी व्यक्ति को अदालत से सज़ा नहीं हुई। जो सज़ा हुई वो एसटीएफ ने अपने स्तर से, जो मुठभेड़ में मारे गए उनको जो नेचुरल सज़ा हो सकती थी वही सज़ा हो पाई, बाकी किसी को कोई सज़ा अदालत से नहीं हुई। ऐसी घटना जिसने पूरे प्रदेश को, प्रदेश की राजनीति को हिला के रख दिया था। इनके श्री ओम प्रकाश पासवान के बेटे वो तीन बार के सांसद हैं वहाँ से, श्री कमलेश पासवान।
उसी लोकसभा क्षेत्र से जहाँ के लिए वो कैंडिडेट थे और जहाँ वो मारे गए थे, वहीं से श्री कमलेश पासवान लगातार इस समय भी सिटिंग एमपी हैं, वहीं से लगातार वो सांसद रहे तीन बार। श्री ओम प्रकाश पासवान की पत्नी भी पहली बार में सांसद हुई थी समाजवादी पार्टी से। उसके बाद दो बार के इलेक्शन में वो हार गईं। फिर कमलेश ने बीजेपी से दांव आजमाया और तीन बार से लगातार वो सांसद हैं। और ये भी मैंने देखा अभी नेट पर कि जिस समय ओम प्रकाश पासवान की हत्या हुई थी वो तेरह चौदह वर्ष के ही थे। ये घटना, इस घटना के बाद चूँकि इलेक्शन का माहौल था, तमाम आरोप प्रत्यारोप एक दूसरे पर लगाए गए। इसने कराया, उसने कराया, उसने कराया, और वो सब अखबारों की सुर्खियां बनते रहे। मैं आज फिर यूट्यूब की कम्युनिटी सेक्शन में उस ज़माने की जो कुछ पेपर कटिंग्स मेरे पास हैं वो मैं पोस्ट करूंगा और निवेदन करूंगा कि आप पढ़िए ज़रूर, कैसे कैसे लोगों पर आरोप लगे थे, किस किस तरह के आरोप लगे थे। लेकिन इन्वेस्टिगेशन में ये सिर्फ छः लोग आए और किसी को भी सज़ा नहीं हुई। इम्पॉर्टेंट यही है कि इतना सब होने के बाद भी किसी को भी सज़ा नहीं हुई और अंतिम अपराधी राकेश यादव कोर्ट से बाइज्जत बरी हो गया। एक और आपसे अनुरोध कि मैं फिर कल अपने निजी और व्यक्तिगत कार्य से शहर के बाहर जा रहा हूं और तीन दिन बाद ही वापस आऊंगा। 12 अक्टूबर को मैं पुनः आपके सामने एक और घटना लेकर उपस्थित होऊंगा, उसी वक्त की घटना लेकर। देखिए, दो पॉलिटिकल किलिंग के बारे में मैं आपको बता चुका हूं, वीरेंद्र शाही और आज की ओम प्रकाश पासवान की। तीसरी पॉलिटिकल किलिंग इसी दौर में ब्रह्मदत्त द्विवेदी जी की हुई थी। उसके बारे में भी मेरे पास जो अखबार की कटिंग है वो पूर्ण नहीं है, मैं कोशिश करूंगा कि वो पूरी हो जाए, लोगों से जानकारी करूंगा पूरी डिटेल की, और किसी दिन मैं इस पॉलिटिकल हत्या के बारे में भी आपको बताऊंगा। आज की घटना के बारे में अगर आपकी कोई टिप्पणी है, अगर आपके कोई सुझाव हैं, या आप क्या महसूस करते हैं, मेरी मेल आईडी पर ज़रूर भेजिएगा, मुझे इंतज़ार रहेगा। आज के लिए बस इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।